हेलो नमस्ति दोस्तों आज फिर से शरौर सर्मा कीचन में आपका स्वागत है आज आपको हम नए तरीके से मेथी की सब्जी कैसी बनाई जाती है उसकी विदी बताते हैं और प्लीज अभी तक जिनों नहीं हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज कर लीजिए सब हैं तुम नहीं के लिए सबसे पहले मेथी लिए वैसली तरीक है इसाप पानाई से जाज दोसे थीम बार दोबी लिए है तो यह थोड़े बड़े टायप की मैने काट आता देख सकते हैं यह ड़ड़े कच्छे हैं ज्यादा ज्यादाrah ज्या है जल्याने साब पीच्छे के तो आज जो मेति की सब्जी हम बनाने जा रहे हैं थोड़े अलग तरीके से बनाएंगे और जादा स्वाधिस्ट बनाएंगे तो अब इसको हमें थोड़ा सा बड़ा फीस में काटना है यह मेनी बड़ा वाला चपकुल लिया तो मेति को हम काटेंगे तो मेति की जो सब्जी बनाते हैं उस ताइप से हमें नहीं काटना इसको थोड़ा सा बड़ा साइज का काटेंगे दो दो टुकड़ा करेंगे मेति का तो देख सकते हैं मेथी को मैंने दो भागों में डिवाइड कर लिया है इसको मैंने थोड़ा सा बड़ा ही साइज का काटा है देख सकते हैं दो भागों में डिवाइड किया है इसको जो मेथी की सब्जी हम बनाते हैं तो बिल्कुल बारी काड़ते हैं तो मैंने बारी नहीं काटा अब हमें गरम पानी करना ाइब इसको हलका सा बोईल करेंगे तीय मैं निकड़ाय में पहले से गरम पानी करने के लिए रख दिया था तो गरम पानी भी हुमारा हो चुका है तो अब बनाइए ज़्यादा टेष्टी लगी सबजी खाने में इसको अब हमें तीन मिनट के लिए धके रचना है ताकि थोड़ी सोप्त हो जाए में थी इसको हम तीन मिल्ट के लिए डखके रखेंगे और तब तक सबजी बनाने के लिए ग्रेवी के लिए दो टमाटर लिए और चार से पांच मेने हरी मिर्च लिए यह बारिक वाली है यह बहुत ही तीक ही होती है तो आपको अपने अकोडिंग ले सकते हैं तीका जितना भी खान आपके लिए इसमें हम सबसे पहले टमाटर काटके डालेंगे तो आप अब इसको हमें बिल्कुल बारिक पीस लेना है तो यह मेंने ग्रेवी पीस लिए बिल्कुल बारिक अ यह मेंने बिल्कुल बारिक पीस ही है ग्रेवी को तो खेली हमारी तैयार है अब हमें मेथी को भी देखना है तो देख सकते होते हैं तीन मिनिट भोक्त ही हो तो यह प्रणा प्रणा न थोड़ा से थंडा करना है यह थोड़ा से थंडा होने के बार में मिकसी में सब्राइक पीस लेंगे तो इसको भी हम पीसना है यह में ने वही वाला जार लिया है अपसे में डाल के पीस के और जो इसका पानि है वो भी हमें इसमें डाल देना है पानी को बाहर नही डालाना है तो देख सकते हैं मेथी को मैंने बिल्कुल बार एक पीस लिया है अब हमें कडाई लेना है सबजी बनाने के लिए तो यह मैंने कडाई लिए गैस मेंने ओन कर दी तो कडाई को हम गरम करेंगे तो कडाई में मैंने ओल डाल दिया है ओल को भी गरम करते हैं कि फोईल हमारा गरम हो चुका है तो इसमें सबसे पहले दीरह डालेंगे दो चुटकी मेंने हींग लिए हींग डालेंगे जो मेरी टमाटर की ग्रेवी बनाई थी ग्रेवी को डालेंगे अब इसमें मसलह डाल रहें यह हम लाल मुर्श डाले लाले इसमें हरी मुर्श भीस में डाली थी तो daha हमी डालेंगे खल्धी पाउडर डालते हैं णमक डालते हैं और िनको सबी कर्चे से मिक्स कर लेंगे को डखके पकाएंगे तीम मिनट के लिए गैस का प्लेम फुल रखेंगे और यह मेने लिए पांस से च्छे आलू तो आलू मैंने यह बोईल करके लिए हैं तो बोईल करके आलू जो मेने लिए उसको हमें थोड़ी से मोटे फीस में काटना है तो हम सबी को इस तरीके से काटेंगे तो आलू को मैंने काट लिया है तो ग्रेवी भी हमारी बन करके तयार हो चुक है तो इसको इक पर लिक्स कर लेते हैं तो ग्रेवी सब्जे के लिए तयार हो चुक है अब इसमें मेने मेटी लो तीसा ता मेटी राव देते हैं अगर आप इस तरीके से मेती की आलो की सब्ची बनाएंगे तो आप यकिन माने सब्ची आप खाना मेती की जो मेने ग्रेवी बनाई थी वह अच्छे से पक चुकिये देखते हैं इसको मेरे तीन से चार मिनट लिए अच्छे से पका लिया है अब इसमें हमें आलू जो में निकाता आलू दालेंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल की और इसको हमें दो मिनिट के लिए फिर से पकाना है तो सब्जी बन करके तयार हो चुकी है गैस मेंने बंग कर दिया है तो देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से सब्जी पक भी चुकी है तो सब्जी को मेंने निकाल लिया है तो देख सकते हमारी आलू और मेती की सब्जी कितनी अच्छी लग रही आप इस तरीके से आलू मेती की सब्जी बनाएगी तो सभी को बहुत जादा पसंद आएगी बहुत ही अच्छी लगेगी और जादा टैस्टी लगेगी तमारी सिंपल तरीके से आलू मेती की सब्जी बनाने की रेसिपी कैसी लगी प्लीज लाइक करें और कमेंट्स करके जर झाल झाल